Yes, good morning students, welcome to the global world and good morning all of you. आज के सेशन को हम लोग यहाँ पर स्टार्ट कर रहे हैं। आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर paryavaran adhyaan का एक चैप्टर कंप्लीट करने जा रहे हैं जो कि आपकी NCERT की बुक से लिया गया है। कि आपकी NCERT की बुक का क्लास सेवेंथ का क्लास सेवेंथ की विज्ञान की बुक से एक चैप्टर लिया गया है जिसका नाम है मौसम जलवायु तथा जलवायु के अनुरूप जंतुओं का अनुकूलन। राइट, इस चैप्टर को आज के सेशन में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं और ये चीज़ें आपके सिलेबस से कैसे कनेक्ट हो रही है, क्योंकि इसमें हम लोग बहुत सारे नए नए जीव जंतुओं के बारे में पढ़ने वाले हैं। बहुत सारे एनिमल्स की जानकारी हम लोगों को यहाँ पर मिलेगी कि वो किस तरीके से, चाहे वो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन हो गए, चाहे वो ध्रुवीय प्रदेश हो गए, चाहे वो भूमध्य रेखा के अनुसार रहने वाले जीव जंतुओं के बारे में हो गए, तो वो कैसे सर्वाइव करते हैं, कैसे अपना जीवन यापन करते हैं, उनका आहार क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको इस चैप्टर में पता चलेगी। साथ ही आप यहाँ पर कुछ इस प्रकार से नए नए जीव जंतुओं के बारे में सुनेंगे जो जिनके बारे में शायद हम लोगों को बेसिक नॉलेज ना हो। तो ये चैप्टर इसीलिए हम लोग आज के सेशन में कंप्लीट करने वाले हैं। उससे पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरीके से वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और यदि आप WhatsApp GROUP से जुड़ना चाहते हैं तो आप मैसेज कर सकते हैं 8770803840, राइट। इस पर व्हाट्सएप करके आप WhatsApp GROUP में ऐड हो सकते हैं। वन मोर इन्फॉर्मेशन कि EVS का हार्ड कॉपी भी अवेलेबल हो चुका है। यदि आप हार्ड कॉपी मंगवाना चाहते हैं, अपने घर पर मंगवाना चाहते हैं बुक को, तो आप अपने घर पर भी मंगवा सकते हैं। साथ ही सॉफ्ट कॉपी ऑलरेडी अवेलेबल है। इसी तरीके से आपके CDP के नोट्स अवेलेबल हैं, EVS के notes complete with pedagogy, CDP with pedagogy, right, और आपका मैथ्स पेडागोजी अवेलेबल है। तीन कोर्स यहाँ पर अवेलेबल है, तीनों का ही आप हार्ड कॉपी अपने घर पर मंगवा सकते हैं। ओके, उसके लिए आप सेम व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करेंगे, आप व्हाट्सएप करेंगे, आपको सारी डिटेल प्रोवाइड कर दी जाएगी। सेशन को हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। अभी आपका जो शाम को छः बजे होने वाला है क्लास, उसमें हम लोग सीडीपी का टेस्ट सॉल्यूशन देखेंगे, तो उस सेशन को भी आप ज़रूर से ज्वाइन करें। चलो स्टार्ट करते हैं। जो भी रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन उस चैप्टर में मिलती है उसके सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट को यहाँ पर हाईलाइट किया हुआ है, उन सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट को आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको वर्षा मापी यंत्र के बारे में बताया गया। वर्षा को मापने का क्या यंत्र होता है? वर्षा को वर्षा मापी यंत्र के द्वारा मापा जाता है। ठीक है, यह मूल रूप से एक मापक सिलेंडर होता है, मतलब इस प्रकार का एक सिलेंडर होता है जिसमें बारिश की बूंदों को एकत्र किया जाता है और उसके कीप लगी हुई रहती है। इसके अंदर इस तरीके से कीप होती है जो इस तरीके से पैरामीटर्स होते हैं जो मापती है कि कितनी वर्षा हुई है। ठीक है, तो इस तरीके का बिल्कुल बेसिक सा संयंत्र होता है जिसे रेन गेज के नाम से जाना जाता है। तो अगर आपसे पूछा जाए वर्षा को मापने का यंत्र रेन गेज होता है, वर्षा मापी यंत्र होता है, किस तरीके से मापा जाता है, कीप के अंदर बारिश की बूंदों को कलेक्ट किया जाता है, यहाँ पर ये लगा हुआ रहता है, इसमें कुछ इंडिकेटर्स होते हैं जो बताता है कि आज के दिन में इतनी वर्षा हुई है। ठीक है, तो ये हर दिन का जब जब भी बारिश हो रही है उसको कैलकुलेट किया जाता है और पूरे वर्षा के महीने में औसतन कितनी बारिश हुई है फिर वो एक एवरेज यहाँ पर निकाला जाता है। तो इसको निकालने का संयंत्र होता है उसे बोला जाता है वर्षा मापी।
अब हम लोग जानते हैं कि मौसम क्या होता है, क्योंकि एक यदि कॉमन सी बात करें तो एक जो सबसे बड़ा कंफ्यूजन बनता है ना, वो मौसम में बनता है। और इसी चैप्टर सेवन में आपको समझाया गया है कि मौसम व जलवायु में क्या परिवर्तन होता है। तो ये इसी चैप्टर से रिलेवेंट चीज़ें हैं। देखो, किसी स्थान पर तापमान, आर्द्रता, वायु, वर्षा वेग, ठीक है, वर्षा और वायु वेग आदि के संदर्भ में वायुमंडल की प्रतिदिन की परिस्थिति उस स्थान का मौसम कहलाती है। और मौसम हर दिन परिवर्तित होता रहता है है ना। कैसे? आपके आज का तापमान कितना था, आज कितनी नमी थी, आर्द्रता थी हमारे मौसम के अंदर, वायु के अंदर, वायु किस प्रकार से, वायु का वेग कितना था, क्या आज अच्छी हवा चली, वो पूरा वायु का वेग, वर्षा कितनी हुई, इन सभी का यदि प्रतिदिन का हम लोग एक ब्यौरा कलेक्ट करें, एक सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करें, तो वो उस चीज़ का क्या, वो उस जगह का क्या कहलाएगा, मौसम कहलाएगा। इसी तरीके से यदि आपसे पूछ लिया जाए कि जलवायु क्या होता है, तो जलवायु किसी प्रतिदिन की नहीं होती, लगभग आप मानकर चले 25 साल, आप मानकर चलिए मिनिमम 25 साल तक आप उस क्षेत्र का, मान लो हम लोग हमारे एमपी के क्षेत्र का 25 सालों से अध्ययन कर रहे हैं, एक फिर हमने एक एवरेज निकाला कि अच्छा मध्य प्रदेश की वायु, इसकी जलवायु इस तरीके की है, यहाँ पर वर्षा इस समय पर होती है, वायुमंडल में इतनी नमी रहती है, है ना, वायु का वेग इस प्रकार से, हवा इस तरीके से फ्लो होती है, मतलब जितनी भी चीज़ें हैं कम से कम 25 सालों तक आपने उस चीज़ का अध्ययन किया है, उसके बाद आपने एक एवरेज डेटा यहाँ पर निकाला है, तो वो उस प्रदेश की जलवायु कहलाती है। हर एक प्रदेश की अपनी जलवायु होगी, लाइक लद्दाख, कश्मीर हो गए, वो बहुत ठंडे इलाके होंगे, राजस्थान गर्म इलाका हो गया, तो ये इस तरीके से जलवायु बनती है, क्लाइमेट बनता है, ठीक है। और ये आपका जो बेसिक होता है दिन प्रतिदिन की जानकारी, ये आपका मौसम कहलाता है, ठीक है। पहला चीज़ क्लियर हुई वर्षा मापी यंत्र, दूसरी चीज़ क्लियर हुई मौसम और जलवायु क्या होते हैं। ऐसे ही करके हम लोग सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को यहाँ पर कवर कर लेंगे। चलो अगला पॉइंट हम लोग यहाँ पर कवर कर रहे हैं जो आपको ये बता रहा है कि मौसम में सभी परिवर्तन सूर्य के कारण होते हैं, है ना। जैसे कि आप सभी को पता है कि सूर्य जो है अत्यधिक उच्च ताप और गर्म गैसों का विशाल गोला है। सूर्य हमसे दूर है, क्योंकि यदि हम लोग बात करें सूर्य है, है ना, फिर हमारा बुध आता है, फिर शुक्र आता है, फिर पृथ्वी आता है, तो ये इतनी दूरी है फिर भी इसका बहुत इम्पैक्ट जो है पृथ्वी पर पड़ता है। सूर्य के द्वारा उत्सर्जित ऊर्जा इतनी अधिक होती है कि पृथ्वी से इतनी दूरी होने के बावजूद भी सूर्य हमारे लिए समस्त ऊष्मा और प्रकाश का स्रोत है। अतः सूर्य ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत माना जाता है। ये कई बार आपका प्रश्न बना हुआ है एग्जाम के अंदर कि प्राथमिक स्रोत क्या है, या फिर जो खाद्य जाल और खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या होता है, कई अलग-अलग तरीके से पूछा जाता है। तो सूर्य ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है जो मौसम में परिवर्तन लाता है। पृथ्वी के थल क्षेत्र, समुद्र, वायुमंडल आदि द्वारा अवशोषित और परावर्तित की जाने वाली ऊर्जा किसी भी स्थान पर मौसम को निर्धारित करने में महत्वपूर्ण होती है। यदि आप समुद्र के समीप रहते हैं तो वहाँ की आपने मौसम देखा होगा, तो वहाँ का मौसम गर्म इलाकों, रेगिस्तान इलाकों, पहाड़ी इलाकों से डिफरेंट होता है। तो सूर्य का बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है और जहाँ पर आप निवास करते हैं वहाँ के मौसम का भी परिवर्तन आप अपने दिन प्रतिदिन के जीवन में देख सकते हैं, राइट।
अब हम लोग यहाँ पर कुछ नए पॉइंट को स्टार्ट करेंगे। हम लोग यहाँ पर ध्रुवीय क्षेत्र को जानेंगे कि ध्रुवीय क्षेत्र की क्या विशेषता होती है और यहाँ पर रहने वाले जो एनिमल्स होते हैं, यहाँ पर रहने वाले जो जानवर होते हैं, उनकी क्या विशेषता होती है। ध्रुवीय क्षेत्र ध्रुवों के समीप स्थित होते हैं, पोलार रीजन जिसे बोला जाता है, उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव। मतलब यहाँ पर रहने वाले जो जीव जंतु होंगे उनका जीवन यापन कैसे होता होगा यदि हम लोग भूमध्य रेखा से इसको कंपेयर करें, तो ये चीज़ें आज के सेशन में हम लोगों को समझनी है। नॉर्थ पोल, साउथ पोल, भूमध्य रेखा की कैसे क्या जीवन यापन यहाँ पर जीव जंतु अपना करते हैं। ध्रुवीय क्षेत्र ध्रुवों के समीप होते हैं, उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव। ध्रुवीय क्षेत्र के कुछ परिचित क्षेत्र जैसे Canada, Greenland, Iceland, Norway, Sweden, Finland, America में और अलास्का और रूस के साइबेरियन क्षेत्र यहाँ पर सम्मिलित है। किसमें? पोलार रीजन में कौन-कौन से क्षेत्र आते हैं ये आपको बताया गया। इसका एक क्विज सेशन भी हम लोग कंप्लीट करेंगे। इसमें एक प्रश्न आपका कुछ इस तरीके से बनेगा कि निम्नलिखित में से ध्रुवीय क्षेत्रों पर कौन-कौन से रीजन सम्मिलित है, तो उसमें आपको ये सारे ही ऑप्शन के अंदर दिखेंगे। मीन्स ये एक मतलब है कि आपको ये पूरे नाम याद करना पड़ेंगे कि पोलार रीजन में कौन-कौन से आएंगे। Canada, Greenland, Iceland, Norway, Sweden, Finland, America, America के अंदर अलास्का और साथ ही रूस जो है, ये सारे के सारे रूस का जो साइबेरियन क्षेत्र है वो सारे के सारे हमारे पोलार रीजन ध्रुवीय प्रदेश के अंदर कंसीडर किए जाते हैं। ठीक है, ये एक बात हो गई, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप चाहे तो इसको स्टार बनाकर कॉपी के अंदर लिख सकते हो। अब बात कर रहे हैं Bharat, Malaysia, Indonesia, Brazil, Congo गणराज्य, केन्या, युगांडा और नाइजीरिया, कुछ ऐसे देश हैं जहाँ पर उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं। ट्रॉपिकल रीजन की हमसे बात की जा रही है। इस प्रकार से सघन वन, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन आपको देखने को मिल सकते हैं इन सारे देशों में। ठीक है, तो ये देश भी आपको याद करना पड़ेंगे। हम लोग जल्दी इसका क्विज भी कंप्लीट करेंगे, आज एक आध दो क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे इसके हम लोग। और ध्रुवीय क्षेत्रों में क्या-क्या चीज़ें होती है, देखो ध्रुवीय क्षेत्रों में, अच्छा हम लोग सबसे पहले ये जान लेते हैं कि हम लोग ध्रुवीय प्रदेश पढ़ क्यों रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर कुछ ऐसे एनिमल्स हैं, लाइक आप देखेंगे ध्रुवीय जैसे कि भालू हो गया, फिर ये कुछ इस तरीके के पेंगुइन हो गए, इन सारे एनिमल्स के बारे में पढ़ना है। उससे पहले हमें कैरेक्टरिस्टिक्स पता होना चाहिए ध्रुवीय क्षेत्रों की, है ना। तो हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। ध्रुवीय क्षेत्रों में चरम जलवायु पाई जाती है, मतलब एक्सट्रीम क्लाइमेट होता है वहाँ का। ये क्षेत्र सदैव बर्फ से ढके हुए रहते हैं और यहाँ वर्षा के अधिकांश भाग में अत्यधिक सर्दी रहती है, मतलब ऑलमोस्ट हमेशा सर्दी ही पड़ती रहती है। ध्रुवों पर छः महीने तक सूर्यास्त नहीं होता है और बाकी छः महीनों तक यहाँ सूर्योदय नहीं होता है। सर्दियों में तापमान माइनस थर्टी सेवन के समथिंग पहुँच जाता है और इसके नीचे हो जाता है। यहाँ रहने वाले जंतु इन चरम स्थितियों के लिए अनुकूलित हो गए, मतलब उनको आदत हो गई कि वो माइनस थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस पर भी अपना जीवन यापन कर सकते हैं। हम लोग आज की सेशन में पोलर बियर यानी कि ध्रुवीय भालू के बारे में और पेंगुइन के उदाहरण से समझेंगे कि वो किस तरीके से इस प्रकार के जलवायु क्षेत्र में सर्वाइव करते हैं। ठीक है, तो देखो, ध्रुवीय भालू के सारे शरीर पर सफ़ेद बाल फर होते हैं, जिसमें वे बर्फ़ की सफ़ेद श्वेत पृष्ठभूमियों में आसानी से दिखाई नहीं देते, ठीक है। यदि कोई उनको मारना चाहता है, कोई शिकारी वगैरह भी है या कोई दूसरा जंतु उनका हनन करना चाहता है, तो ये खुद को आसानी से बर्फ़ के अंदर ढका लेते हैं, क्योंकि उनके सफ़ेद फर होते हैं तो वो आसानी से बर्फ़ के जैसे ही लगते हैं। इससे वो अपने परभक्षी और शत्रुओं से बचाव करने में उनको मदद मिलती है। तो ये उनका एक पॉजिटिव पॉइंट हो गया कि वो खुद को कैसे बचा सकते हैं, है ना। साथ ही इनसे अपने शरीर शिकार को पकड़ने में भी सहायता मिलती है। अब ये क्या करेंगे, इसका फ़ायदा उठाएंगे, इनको शिकार करना होती है, बर्फ़ में छुप कर बैठेंगे और जब भी इनका कोई शिकार आएगा तो उसको आसानी से पकड़ सकते हैं। तो इसके दोनों ही फ़ायदे हो गए। इन्हें चरम शीत से बचने के लिए इनके बालों फर पर दो मोटी परतें होती है, उसको पूरा हम लोग चित्र के माध्यम से समझेंगे कि दो मोटी फर की जो परत होती है वो कैसे होती है। इनकी त्वचा के नीचे वसा की एक परत पाई जाती है। वास्तव में ध्रुवीय भालू का शरीर इतनी अच्छी तरीके से शीतरोधी होता है कि वे धीमे धीमे चलते हैं ताकि उनके शरीर का ताप आवश्यकता से अधिक ना हो पाए। ये अपने शरीर को बहुत अत्यधिक गर्म हो जाने से बचाने के लिए अक्सर जो है बोल सकते हैं विश्राम करते हैं, आराम करना ये पसंद करते हैं, पानी में तैरते, समुद्र में तैरते, ताकि इतना ज़्यादा इनका शरीर गर्म ना हो जाए, क्योंकि ऑलरेडी इनके पास इतना प्रोटेक्शन है, दो परतें हैं, वसा की परत है, है ना। तो इस तरीके से इनको ज़्यादा गर्मी ना हो जाए तो ये आराम से बिल्कुल धीमा बोल सकते हैं, धीमा जीव इसको हम लोग बोल सकते हैं। गर्म मौसम में भौतिक क्रियाकलापों के बाद ध्रुवीय भालुओं को अपने शरीर को ठंडा करना पड़ता है, जैसे कि हम लोग अभी डिस्कस कर रहे थे कि उनको ठंडा करने की भी आवश्यकता होती है। ध्रुवीय भालू समुद्री जल में तैरते हैं, ये अच्छे खासे तैराक होते हैं, आसानी से ये तैर सकते हैं। इनके पंजे चौड़े और बड़े होते हैं जो न केवल अच्छी तरीके से तैरने में मदद करते हैं बल्कि बर्फ में चलने में भी उनकी मदद करते हैं, राइट। तैरते समय ये अपने नथुनों को बंद करके लंबे समय तक पानी के अंदर भी रह सकते हैं, जैसे कि कोई भी जीव पानी के अंदर कैसे रहेगा बिना सांस लिए, तो ये अपने नथुनों को बंद करके आसानी से पानी के अंदर रह सकता है। ध्रुवीय भालू की सूंघने की शक्ति जो होती है काफ़ी तीव्र होती है, जिससे ये भोजन के लिए अपने शिकार को बहुत आसानी से ढूंढ लेते हैं, ठीक है। हम ध्रुवीय भालू के अनुकूलनों को चित्र, मतलब अभी हम लोग एक डायग्राम देखेंगे, उसमें पूरा समझ सकते हैं कि किस तरीके से ध्रुवीय भालू अपना जीवन यापन करते हैं और क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स इनकी हो सकती है। यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं। सफ़ेद बालों के कारण सफ़ेद बर्फ़ की पृष्ठभूमि पर ये आसानी से छिप जाते, किसी को दिखाई नहीं देंगे, ना शिकारी इन्हें पकड़ पाएगा और ये आसानी से अपना शिकार यहाँ पर कर सकते हैं। अब इसके क्या क्या फ़ायदे हुए, इससे परभक्षी और शिकार इसे आसानी से नहीं देख पाते। इनके शरीर पर बालों की दो मोटी परतें पाई जाती है। ये सर्द मौसम में इन्हें गर्म रखने में मदद करेगी। इसका शरीर जो है काफ़ी शीतरोधी होता है, जिसको ठंड नहीं लगती और ये इन्हें गर्म करने में मदद करता है। इसका शरीर, इस जो पोलर बियर है, इसका शरीर ही ऐसा होता है कि आसानी से इसे गर्म कर सकता है। इसके त्वचा के नीचे वसा की मोटी परत पाई जाती है। सूंघने की शक्ति काफ़ी अधिक होती है तो शिकार को पकड़ने में मदद करता है। इनके नखर नाखून मुड़े हुए लंबे पहने होते हैं जो इन्हें तैरने में भी मदद करेंगे और ये बर्फ़ पर चलने में भी इनकी मदद करते हैं, राइट। तो ये पूरा हमने कैरेक्टरिस्टिक्स देख लिया। यहाँ पर एक पोलर बियर का यानी कि एक भालू का कैरेक्टरिस्टिक किस तरीके से हो सकता है ध्रुवीय प्रदेश के अंदर, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, किसी भी प्रकार का क्वीज आपका यहाँ से क्रिएट हो सकता है।
चलो, अब आप सभी के फेवरेट जीव की तरफ आ जाते हैं। हम लोग बढ़ते हैं पेंगुइन की तरफ। ये आपके पेंगुइन है, है ना। अब इसको पढ़ते हैं। ध्रुवीय क्षेत्र का एक और अन्य परिचित जंतु पेंगुइन होता है। ये भी सफ़ेद कलर का होता है और आसानी से बर्फ़ के अंदर ये छुप जाता है। इनके शरीर में भी स्वयं को सर्दी से बचाने के लिए मोटी त्वचा और अत्यधिक वसा पाया जाता है। पेंगुइन के झुंड के चित्र देखे होंगे आपने, बहुत सारे पेंगुइन्स को देखा होगा। स्वयं को गर्म रखने के लिए वे ऐसा करते हैं, गर्म रखने के लिए ऐसा करते हैं, मीन्स कि ये हमेशा ग्रुप में रहना पसंद करते हैं, साथ रहना पसंद करते हैं, राइट। जब आप खचाखच भरे किसी कमरे या हॉल में होते हो, जैसे कि बहुत सारे लोग, हमारा रूम जितना बड़ा है उस रूम में इतने लोग बैठे हैं, तो वैसे ही गर्मी हो जाती है वहाँ पर। तो सेम एज इट इज़ उस रूल को भी ये फॉलो करते हैं कि ज़्यादा सब साथ में चलेंगे तो इनको ज़्यादा वो ठंड नहीं लगती है, मतलब ऐसा गर्म माहौल बना हुआ रहता है, ठीक है। इनका शरीर धारा रेखित होता है और इनके पैरों का जाल ऐसा बना होता है जिसकी वजह से ये अच्छे तैराक होते हैं। ये पैर आपको यहाँ पर बताए गए, ये आसानी से पानी में तैर सकते हो और बर्फ़ पर ये फिसलन करते, बिल्कुल एक तरीके से फिसलते हैं ये, है ना। तो ये बात हो गई पेंगुइन के बारे में। अब हम लोग बात कर लेते हैं उष्णकटिबंधीय वर्षावन के बारे में। जो उष्णकटिबंधीय वर्षावन होते हैं ना, वो क्या करते हैं, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों की जलवायु सामान्यतः गर्म होती है, है ना। गर्म जलवायु वाले जो वन होंगे, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन उसे हम लोग बोलते हैं, जैसे नाम से ही पता चल रहा है उष्ण लिखा हुआ है, क्योंकि ये क्षेत्र कहाँ पर पाए जाते हैं, भूमध्य रेखा के आसपास होते हैं ये वाले क्षेत्र। अभी जो हम लोग पढ़ रहे थे वो पोलार रीजन की बात कर रहे थे, है ना, ध्रुवीय प्रदेश जिन्हें हम लोग बोलते हैं। तो यहाँ पर हमें क्या बताया गया है कि सबसे सर्द महीनों में भी तापमान सामान्यतः हम लोग बोल सकते हैं पंद्रह डिग्री सेल्सियस से अधिक होता है, है ना। और गर्मियों में तापमान चालीस तक पहुंच जाता है और इससे भी अधिक हो जाता है। वर्ष भर दिन और रात की लंबाई जो है लगभग बराबर होती है, औसतन बराबर हो सकते हैं, ठीक है। थोड़े ही दिन होते हैं जहाँ पर दिन कम रात लंबे और रात कम दिन लंबे हो जाते हैं। इन क्षेत्रों में प्रचुर मात्रा में वर्षा होती है। इस क्षेत्र की प्रमुख विशेषता उष्णकटिबंधीय वर्षा वन है। ये भारत के पश्चिमी घाटों और असम इलाकों में आपको देखने को मिल सकते हैं। लाइक हम लोग दिशा ज्ञान दे तो इस इलाकों में आपको ये देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। इसके अतिरिक्त ऐसे वन दक्षिण पूर्व एशिया, मध्य अमेरिका, मध्य अफ्रीका में भी देखने को मिलेंगे। तो यहाँ से आपका एक पॉइंट क्रिएट होगा कि आपको उष्णकटिबंधीय वर्षावन कहाँ कहाँ देखने को मिल सकते हैं। तो भारत में यदि बात करोगे तो आपको बोल सकते हैं यहाँ पर पश्चिमी घाट के अंदर, है ना, ये असम और ये सारे जो इलाके हैं इधर इधर आपको ये देखने को मिलेंगे। और साथ ही दक्षिण पूर्व एशिया, मध्य अमेरिका, मध्य अफ्रीका में भी ये मिलते हैं। सतत गर्मी और वर्षा के कारण इस क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप और जंतु आपको मिल सकते हैं। मतलब यहाँ पर कोई भी जीव आसानी से सर्वाइव कर सकता है। जलवायु आम है यहाँ की। वर्षावन में पाए जाने वाले प्रमुख प्रकार के जंतुओं में बंदर, कपी जिसे हम लोग ऐप बोलते हैं, ठीक है, गुरिल्ला, चीता, हाथी, तेंदुआ, छिपकली, सर्प, पक्षी और कीट, सारे ही प्रकार के ऑलमोस्ट जितनी भी प्रजातियां हैं, डाइवर्सिटी आपको यहाँ पर देखने को मिल सकती है, ठीक है, क्योंकि कोई भी जीव आसानी से सर्वाइव कर पाएगा यहाँ पर, तापमान भी बिल्कुल सामान्य है। आगे हम लोग बात करेंगे कि ध्रुवीय प्रदेश में और कौन कौन से जीव सर्वाइव कर पाते हैं। जैसे कि ध्रुवीय प्रदेश में अगर हम लोग और बात करें तो हम लोग देखते हैं प्रवासी पक्षी भी होते हैं जो भी यहाँ पर आते हैं। तो ध्रुवीय क्षेत्र में रहने वाले अन्य जंतुओं में अनेक प्रकार की मछलियाँ, कस्तूरी मग, रेनडियर, लोमड़ी, सील, वेल तथा अन्य कई प्रकार के पक्षी सम्मिलित होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जहाँ मछली ठंडे जल में लंबे समय तक रह सकती है, वहीं पक्षियों को भी जीवित रहने के लिए अपने शरीर को गर्म रखने की आवश्यकता होती है। इसी कारण अनेक प्रकार के पक्षी सर्दियों में जो है वहाँ से पलायन करके, कहाँ से पलायन करके, ध्रुवीय प्रदेशों से पलायन करके दूसरे क्षेत्रों में आ जाते हैं। जैसे कि आपने साइबेरियन सारस को देखा होगा, वो कहीं दूसरे प्रदेश से अपने राजस्थान और इन इलाकों में आते हैं, उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। इसी कारण अनेक प्रकार के पक्षी सर्दियों की अपेक्षाकृत गर्म स्थानों पर प्रवास के लिए चले जाते हैं। सर्दियां समाप्त हो जाने पर वे पुनः अपने आवास पर लौट जाते हैं, ठीक है। भारत में कई प्रवासी पक्षी आते हैं, जैसे आपने साइबेरियन क्रेन का नाम सुना होगा, जो साइबेरिया से राजस्थान में जो भरतपुर और हरियाणा में जो सुल्तानपुर है, इस स्थानों पर सर्दियों के समय में आ जाते हैं, क्योंकि उधर ज़्यादा सर्दी पड़ रही होगी तो ये उन्हें कम सर्वाइव यहाँ पर करना पड़े, उसके लिए भारत की साइड पलायन कर जाते हैं। अब पता है सबसे बड़ा डाउट क्या आता है कि चलो हम लोगों को कहीं जाना हो तो हमारे पास गूगल मैप होता है, पूरी जानकारी होती है, नक्शा होता है कि हम लोग कहीं से किसी भी स्थान से किसी स्थान तक जा सकते हैं। लेकिन इन प्रवासी पक्षी लाइक पक्षी इतनी किलोमीटर दूर से, लाइक जैसे आप देख पा रहे हैं पंद्रह हज़ार किलोमीटर दूर तक की ये यात्रा करते हैं, पूरा एक देश छोड़कर दूसरे देश में भी आ जाते हैं। तो ऐसा कैसे हो पाता है, मतलब इन लोगों को कैसे लाइक ये जो जीव हैं इनको कैसे जानकारी मिलती होगी। सामान्यतः अधिक ऊंचाई पर उड़ान भरते हैं जहां वायु प्रवाह उड़ान में सहायता करता है, तो थोड़ी हेल्प तो इनको डायरेक्शन वाली मिल जाती है। साथ ही यहाँ पर क्या होता है, इस ऊंचाई की शीत स्थितियाँ उनकी उड़ान पेशियों द्वारा उष्मा का विसरण करना आसान कर देती है। लेकिन यहाँ पर यदि बात करें कि ये कैसे आते हैं तो इन्हें दिशा बोध का ज्ञान होता है और ये माना जाता है कि ये लैंडमार्क का प्रयोग करते हैं। लैंडमार्क इन द सेंस कि इन्होंने कुछ ऐसा बना लिया कि यहाँ पर जब हम लोग ट्रैवल करेंगे तो बीच में ये पर्वत आना है, तो इस तरीके से इनके अंदर भी थोड़ी बुद्धि है जिसकी वजह से ये लैंडमार्क वगैरह का यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही ये भी माना जाता है कि ये क्या करते हैं, संभवतः अनेक पक्षियों को दिन में सूर्य और रात्रि में तारों से मार्गदर्शन मिलता है। इसके भी कुछ प्रमाण है कि पक्षी दिशा का ज्ञान करने के लिए पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का प्रयोग करते हैं, इसकी वजह से भी उन्हें डायरेक्शन दिशा ज्ञान यहाँ पर हो जाता है। केवल पक्षी ही ऐसे जंतु नहीं है जो कि प्रवास करते हैं, अनेक स्तनधारी जीव इस प्रकार के मछलियाँ और कीट आदि भी जो है प्रवास यहाँ पर करते हैं मौसम के अनुकूल। यदि वो वहाँ ठंडे प्रदेशों में सर्वाइव नहीं कर पा रहे तो वो सर्दी के समय में जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है या जो गर्म इलाके हैं वहाँ पर प्रवास कर जाते हैं। तो सभी जीव प्रवास करते हैं, ये चीज़ यहाँ पर बताई गई है, ठीक है।
चलो आगे बढ़ते हैं। अब कुछ और जीवों के बारे में हम लोग देखेंगे, जैसे कि सबसे पहले आपको स्क्रीन पर वही दिखा होगा, लाल नेत्र वाला मेंढक, लाल आंखों वाला मेंढक, ठीक है। तो ये कहाँ पर पाया जाता है? ये गर्म आर्द्र जलवायु वाले जो क्षेत्र होते हैं वहाँ पर पाया जाता है। वर्षा वनों में जलवायु परिस्थितियाँ अनेक किस्मों के जंतुओं की विशाल जनसंख्या के जीवन यापन के लिए अत्यधिक उपयुक्त होती है। मतलब जो वर्षा वन होते हैं वहाँ पर अत्यधिक प्रकार की काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिटी आपको देखने को मिल सकती है। चूँकि जंतुओं की जो जनसंख्या अधिक होती है अतः उनमें भोजन और आश्रय के लिए सघन प्रतिस्पर्धा होती है। मतलब अगर देखो ये चीज़ यहाँ पर बताई गई कि जितने ज़्यादा जीव होंगे उतने ही ज़्यादा वहाँ पर भोजन की आवश्यकता होगी। लाइक वो जनसंख्या वाला कॉन्सेप्ट है कि जनसंख्या अधिक है तो रहने के लिए आवास स्थान, खाने के लिए चीज़ें भी अधिक चाहिए होगा। सेम एज इट इज़ जंतुओं में भी होगा कि उनके बीच में प्रतिस्पर्धा चलती रहेगी सर्वाइव के लिए, जीवन जीने के लिए। अनेक जंतु वृक्षों पर रहने के लिए अनुकूलित हैं। लाल नेत्र वाला मेंढक जैसे कि आपको चित्र में दिख रहा है, इसके पैर के तलवे जो होते हैं काफ़ी चिपचिपे होते हैं, जो इन्हें वृक्षों पर चढ़ने में मदद करता है। मतलब ये मेंढक आपके वृक्षों पर भी देखने को आपको मिल सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से इनके शरीर का अनुकूलन इसी प्रकार से बनाया गया है ताकि ये किसी भी प्रकार के क्षेत्र में आसानी से सर्वाइव कर पाएँ। आगे यदि हम लोग बात करें कि वृक्षों पर रहने में सहायता के लिए बंदरों की लंबी पूंछ होती है जो इन्हें वृक्षों पर रहने में मदद करता है, जो क्या करता है, शाखा को पकड़ने में मदद करेगा, ठीक है। इनके हाथ और पैर ऐसे होते हैं जिससे ये आसानी से शाखाओं को थामे रहते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। इसका नाम आप देखिए, नाम जरूरी है, न्यू वर्ल्ड मंकी के नाम से इसे जाना जाता है, ठीक है। बंदरों की पूंछ लंबी होगी और हाथ और पैर इस प्रकार के, इनके तलवे इस प्रकार से होते हैं ताकि ये आसानी से शाखाओं को पकड़ सके, ताकि ये पेड़ के ऊपर सर्वाइव कर पाएंगे, ठीक है। आगे हम लोग बात कर रहे हैं, देखो वनों में आवास करने वाले जंतुओं में भोजन में परस्पर प्रतिस्पर्धा होती रहती है, ठीक है। तो उनका शरीर उसी प्रकार से अनुकूलित बनाया जाता है ताकि कोई भी पक्षी जो है आसानी से वहाँ पर सर्वाइव कर पाए। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं टूकन पक्षी, इसका नाम है टूकन पक्षी, राइट। ये कुछ नए पक्षी जो हम लोग इस बुक में पढ़ रहे हैं। टूकन नामक पक्षी की लंबी बड़ी चोंच होती है जिसकी सहायता से वह ऐसी शाखाओं में लगे फलों पर आसानी से पहुंच जाता है जो बहुत कमज़ोर होती है। लाइक बहुत सारी शाखाएं ऐसी होती है जो टूट जाती है, डायरेक्टली टूट जाती है, ब्रेक हो जाती है। तो ये टूकन पक्षी उस पर ना बैठते हुए अपनी चोंच से ही उन फलों को ले सकता है, उनका सेवन कर सकता है। तो ये इसकी बात हो गई यहाँ पर। आगे हम लोग बात करें उष्णकटिबंधीय वनों में पाए जाने वाले अनेक जंतुओं में सुनने की संवेदनशील शक्ति, तीव्र दृष्टि, मोटी त्वचा और ऐसे वर्ण की त्वचा होती है जो उन्हें आसपास के क्षेत्र के साथ साथ मिलाकर छद आवरण बनाने में सहायता करती है और उनकी परभक्षियों से रक्षा करती है। मतलब कुछ ऐसे जीव हो गए जैसे कि आपको एग्जाम्पल यहाँ पर चित्र में दिख रहा है, लोयन टेल्ड लंगूर की बात की जा रही है जो मंकी की एक प्रजाति है, ठीक है। इस प्रजाति का नाम है लोयन टेल्ड। अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि लोयन टेल्ड एक प्रकार का शेर है, बाघ है, बंदर है या फिर हाथी है, तो ये आप बता सकते हो लोयन टेल्ड एक प्रकार का लंगूर की प्रजाति है। अब यदि कोई भी शिकारी यहाँ आ रहा है, शिकार आ रहा है, तो वो आसानी से उसकी आवाज़ के माध्यम से, अपनी संवेदना के माध्यम से उसको यहाँ पर पहचान सकते हैं, मतलब एक अलर्टनेस आ जाती है, ठीक है।
उदाहरण के लिए बिलाव परिवार के जंतुओं, शेर और चीता में मोटी खाल होती है और उनकी सुनने की शक्ति काफ़ी ज़्यादा संवेदनशील होती है। लोयन टेल्ड लंगूर जिसे दाढ़ी वाला ऐप भी कहा जाता है, ये इसके दाढ़ी है, इंसानों की तरह दाढ़ी दिख रही है इसके, ठीक है, तो इसे दाढ़ी वाला ऐप आप बोल सकते हैं, जिसका सही नाम लोयन टेल्ड लंगूर है। पश्चिमी घाट के वर्षा वनों में पाया जाता है। इसकी सबसे प्रमुख विशेषता इसकी चांदी जैसी सफ़ेद ऑयल है, जो सिर के चारों ओर गालों को चिबुड़ यानी ठोड़ी तक रहती है। ये पूरी बात यहाँ पर की गई है। यह वृक्षों पर आसानी से चढ़ जाता है, अपने जीवन का अधिकांश समय यह वृक्षों पर ही व्यतीत करेगा। नॉर्मली ये फल ही खाता है, बीज, कोमल पत्तियाँ, तने, पुष्प, नॉर्मल कलियाँ जो नॉर्मल एक वानर बंदर खाता है उसी प्रकार का इसका भोजन है। ये वृक्षों पर छाल में वास करने वाले कीटों की तलाश करता है, ये कीट भी खाते हैं। चूँकि लंगूर वृक्षों पर पर्याप्त तो भोजन जुटा पाने में समर्थ होते हैं, तो भूमि पर इन्हें जाना कम ही पसंद होगा, मतलब ये आसानी से पेड़ के ऊपर रहकर पक्षियों की तरह पेड़ पर रहकर अपना जीवन यापन कर सकते हैं, ठीक है। और बेसिकली आपको पता है बंदर घर नहीं बनाते तो उन्हें घर की आवश्यकता इतनी लगती नहीं है, तो ये पेड़ों पर ही रहकर अपना जीवन यापन कर सकते हैं, ठीक है। चलो एक एनिमल की और बात कर लेते हैं जिससे आप सभी लोग परिचित हैं, है ना। भारतीय उष्णकटिबंधीय वर्षा वन का एक अन्य परिचित जंतु हाथी है। हाथी अनेक प्रकार के वर्षा वनों की परिस्थितियों के लिए अनुकूलित हो गए। इनकी सूंड को ध्यान से आप देख सकते हैं, जिसका उपयोग वह नाक के रूप में करते हैं। लंबी सूंड से इनको सूंघने की शक्ति बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। भोजन को उठाने के लिए अपनी सूंड का प्रयोग करते हैं, राइट। इनके जो बाह्य दंत होते हैं जिसे रद कहा जाता है, वास्तव में रूपांतरित दांत होते हैं। इन दांतों से हाथी अपने पसंद के वृक्षों की छाल को आसानी से छील सकते हैं। भोजन के लिए स्पर्धा के बावजूद हाथी आसानी से अपना भोजन जुटाने में सक्षम होते हैं। लंबे बड़े कान बहुत हल्की ध्वनि को भी सुनने के लिए सहायता करते हैं। वर्षा वनों की गर्म और आर्द्र जलवायु में हाथी को ठंडा करने में उसके कान यहाँ पर उसकी मदद करेंगे, मतलब ये हवा करने में भी सहायता करेंगे इसकी। तो ये हाथी की पूरी बोल सकते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स हो गई कि किस तरीके से ये अपना जीवन यापन करते हैं। तो मोस्टली ऑलमोस्ट सारे ही एनिमल्स के बारे में हम लोगों ने यहाँ पर पढ़ लिया। इसका क्विज हम लोग जल्दी ही कंप्लीट करेंगे। एक आइडिया आप लोग ले लीजिए कि क्वेश्चन किस तरीके से बनते हैं। लाइक आपसे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट उष्णकटिबंधीय वर्षा वन की बात की जा रही है, ये कहाँ पाए जाते हैं? इंडिया और मलेशिया के अंदर, ठीक है। ये पहला आपका ऑप्शन है कि इंडिया और मलेशिया के अंदर पाए जाते हैं, Brazil, Kenya, Republic of Congo यानी कि कांगो गणराज्य के अंदर, इंडोनेशिया, नाइजीरिया एंड युगांडा के अंदर, या फिर इन सभी के अंदर आप ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट को देख सकते हैं। तो आंसर यहाँ पर क्या करेक्ट होगा? ऑप्शन नंबर डी, यस, हम लोग इन सभी क्षेत्र के अंदर देख सकते हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट को। ये क्वेश्चन हम लोगों ने किया था कंप्लीट, राइट। ये थ्योरी हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। तो बस आप इस सेशन को अच्छे से देख लीजिए, शॉर्ट नोट्स बना लीजिए। यदि आपने नहीं बनाए हैं अभी तो जल्दी से शॉर्ट नोट्स बना लेना, ताकि जब हम लोग इसके 40 क्वेश्चन रखे हुए हैं, जैसे हम लोग इसके 40 क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, आप आसानी से सारी ही चीज़ों को क्लियर कर लेंगे। ओके, तो आज के सेशन को हम लोग यहीं ओवर कर रहे हैं। सिक्स पी एम आपका टेस्ट सॉल्यूशन रहेगा सी डी पी का, तो एक बार से उसे आप ज़रूर से ज्वाइन कर लें और स्कोर ज़रूर से कमेंट करके बताएं कि आपका 30 नंबर का जो टेस्ट हुआ था उसमें आपने कितना स्कोर किया है, राइट। सेशन को ओवर करेंगे, कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर से बताएं। Thanks for watching.